Hello friends, welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, फाइनली आयोग के द्वारा अपनी गलती, जो उन्होंने एक गलती की हुई थी, इसके उसको जो है एक विज्ञप्ति के द्वारा इन्होंने सुधार करने की कोशिश की है। यानी कि इन्होंने कुछ परीक्षा केंद्र के नाम, यानी कि कुछ परीक्षा केंद्र के जो एड्रेस थे उनमें जो है गलती की हुई थी, उसी को जो है संशोधित एड्रेस के रूप में इन्होंने एक विज्ञप्ति जारी की हुई है। विज्ञप्ति में ये साफ साफ लिखा है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी कि प्रयागराज द्वारा 19 सितंबर 2021 यानी कि दिन रविवार को प्रदेश के 16 जनपदों में आयोजित की जा रही प्रवक्ता परीक्षा यानी कि पुरुष महिला राजकीय इंटर कॉलेज प्रारंभिक परीक्षा 2020 के संबंध में एतद् द्वारा सूचित किया जाता है कि आयोग द्वारा उक्त परीक्षा से संबंधित कानपुर नगर जनपद के लिए जो है परीक्षा केंद्र के पते में आंशिक संशोधन किया गया है जो निम्नवत है। यानी कि जो जनपद है वह कानपुर नगर है। अनु, अनु, जो ये अनुक्रमांक दिया गया है वह है two seven nine zero nine zero four one से लेकर two eight four five eight two, यानी कि इन बीच इनके बीच का जो रोल नंबर है वो उसका जो परीक्षा केंद्र का जो एड्रेस दिया गया था वह दिया गया था राजकीय इंटर कॉलेज भांति चुन्नीगंज छियानवे बटे आठ लाल इमली चौराहा कानपुर नगर। बट इसका जो संशोधित पता दिया गया है अब वह यह हो गया कि राजकीय इंटर कॉलेज चुन्नीगंज छियानवे बटे आठ लाल इमली चौराहा कानपुर। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा जिनका जिनका जो सेंटर का एड्रेस दिया गया आप लोग सभी लोग अपना एड्रेस चेक कर लीजिएगा। जिनका रोल नंबर बीच में आ रहा है two seven nine zero four one से लेके two eight four five eight two के बीच में जिनका भी रोल नंबर है वो अपने एड्रेस को एक बार चेक कर लें। उनका एड्रेस को जो है चेंज किया गया है, यानी चेंज नहीं किया गया है, आप ऐसा कह सकते हैं कि जो एड्रेस ऑलरेडी जो आपके एडमिट कार्ड में दिया गया था वो गलत दिया गया था, वो संशोधित एडमिट कार्ड के रूप में जो है एक विज्ञप्ति जारी की गई है जिसे आप लोग जो है देख लीजिए। ठीक है, बाय the way आयोग ने इस बार इतनी गलती की है कि जिसकी वजह से स्टूडेंट को जो है खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। स्टूडेंट कितने दूर दूर से बलिया, आगरा, मतलब इतने कमेंट्स मैंने देखे हैं कि वो इतने नौ नौ सौ किलोमीटर यार नौ सौ एक हज़ार किलोमीटर की दूरी कोई सफ़र तय करके फिर एग्ज़ाम हॉल में जब वो बैठेगा तो एग्ज़ाम क्या देगा मेरे समझ में नहीं आ रहा। आयोग से इतनी बड़ी गलती हो सकती है, आयोग में इतने बड़े बड़े ऑफिसर रैंक के जो है अधिकारी बैठे होते हैं, उनके समझ में इतनी बड़ी बात नहीं आई कि स्टूडेंट में स्पेशली बात की जाए गर्ल्स की, इन केस मान लीजिए बॉयज़ थोड़ा बहुत मैनेज कर भी लेंगे, गर्ल्स कैसे मैनेज करेंगी। आयोग के द्वारा हमेशा कहा जाता है कि गर्ल्स के लिए जो है होम सेंटर दिया जाएगा, उनको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, बट इतनी दूर सेंटर कर दिए हैं, आज तक कभी हुआ नहीं था ऐसा कि ये जो है इन्होंने सब्जेक्ट वाइज पूरा डिस्ट्रिक्ट ही चेंज कर दिया। आप बताइए हिंदी के लिए, अब हिंदी के लिए इलाहाबाद को यानी कि प्रयागराज को चुने हैं, सोशियोलॉजी के लिए इन्होंने चुन लिया है जो है कानपुर नगर को, इकोनॉमिक्स के लिए उन्होंने बरेली चुना है। मतलब डिस्ट्रिक्ट वाइज इन्होंने सेंटर बांटा है, इसके लिए उन्होंने कोई विज्ञप्ति जारी नहीं की है। कैसे जाएंगे स्टूडेंट, कैसे उनको जो है बस सुविधा, ट्रेन, मतलब कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई, केवल एड्रेस दे दिया गया है, सेंड कर दिया गया है और उसी के अकॉर्डिंग जो है स्टूडेंट को पार्ट जो है अपना काम करना है। वो सेंटर कैसे पहुंचेंगे, कैसे नहीं पहुंचेंगे, कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है। बाय द वे हम क्या ही कर सकते हैं इसमें, हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं। अब तो एडमिट कार्ड जारी हो चुका है, एग्ज़ाम बहुत पास है, उन्नीस तारीख को एग्ज़ाम है, ठीक है। तो दस तारीख यानी दस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को यह विज्ञप्ति जारी की गई है, आप लोग जो है देख लें। और एक विज्ञप्ति प्रयागराज के लिए भी है, प्रयागराज के लिए है कि प्रयागराज के लिए भी एक संशोधित किया गया है। अनुक्रमांक है four six one two three three से लेके four six five four seven zero, जिनका सेंटर पहले दिया गया था SP convent school block A, Begum Bazar, Bhagwatpur मोड़, बमरौली, प्रयागराज। अब उनके सेंटर का नाम दिया दिया में जो चेंजिंग आई गई आई है वह है doctor Har Narayan Singh degree college block A, दो सौ पैंतीस पी आठ M, Karela Bagh near water works Prayagraj. और एक और एक चेंजिंग की गई है जिनका रोल नंबर है four six five four seven two से four six nine five seven five के बीच में। इनका जो पहले दिया गया था वह था SP convent school V Begum Bazar Bhagwatpur मोड़ बमरौली। उनका अब सेंटर का नाम दे दिया गया है doctor Har Narayan Singh degree college block B दो सौ पैंतीस P eight M Karela Bagh near water works Prayagraj. ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे ब्लॉक ए है और ये ब्लॉक बी है, सेम नहीं है। ब्लॉक ए और ब्लॉक बी में ये डिवाइड किया गया है कॉलेजेस, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। आयोग ने जो गलती की है उसके लिए हम कुछ कर नहीं सकते, बट अभी जो प्रेजेंट टाइम में सिचुएशन ऐसी बन रही है कि देखिए gic lecturer के लिए आप लोगों के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी भी ले सकते हैं आप। इसमें देखा जा रहा है कि बहुत स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी तैयारी बहुत अच्छी थी बट वो बहुत दूर हैं और एग्ज़ाम नहीं दे पा रहे हैं। यानी कि देखिए मैं एज अ टीचर जो है किसी को मैं नहीं चाहूँगा कि कोई एग्ज़ाम ड्रॉप करे या कुछ ऐसी कोई प्रॉब्लम हो जो जो है स्टूडेंट को फेस करना पड़े। बट मैं देख रहा हूँ जैसे कि मुझे कमेंट मिल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग यही है कि स्टूडेंट क्या कर रहे हैं कि जो एग्ज़ाम है उसको ड्रॉप करें। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग, जितने लोग पॉसिबिलिटी बना सकते हैं उतने लोग जो है आप सब एग्ज़ाम दें। आपको एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा जो है देखने को मिलेगा, कट ऑफ जो है इस बार बहुत ज़्यादा नहीं जाने वाला क्योंकि स्टूडेंट जो है पार्टिसिपेट बहुत कम करें। यानी कि आप ऐसा कह सकते हैं कि सौ में कम से कम, मतलब एकदम गिरी सी हालत में देखी जाए तो तीस लड़के पेपर छोड़ेंगे छोड़ेंगे। मतलब सौ में अगर केवल सत्तर दे रहे हैं तो एक हज़ार में केवल सात सौ स्टूडेंट के आसपास पेपर देने वाले हैं, ऐसा मेरा अनुमान है, ठीक है। तो आप लोग पेपर ज़रूर दीजिएगा और पेपर के लिए आप सभी को all the best, best of luck, ठीक है।